यह प्रीवियस क्लास की सिनारियो थी आज भी हम उसी कंसेप्ट को थोड़ा सा आगे करेंगे है न तो यहां पर अगर हम बात करें तो करेंट इसको मैं लिख सकता हूं क्यूब आइटी इसी में हम एवरेज करेंट को डिसकुस कर रहे थे हैं तो आई आएवरेज क्या था डेल्टा क्यूब देल्टा क्यूब रखेंगे इसको ऐसे भी आप लिख सकते हो डेल्टा क्यू बाइ डेल्टा टी और यहां पर क्या कहता है वो लिमिट डेल्टा टी टेंस टू इस इस इंस्ट लोगे तो टाइम इंटर वो तो बहुत छोटा रखना पड़ेगा आपको टाइम इंटरवल जो है यह यह डेल्टा टी आप एसे लिख सकते हो लिमिट डेल्टा टी टेंस टू किलियर है यह सर्थ इसके बारे में और और क्यू निकालने के लिए अबने क्या जाथ इसको हम क्या बोल सकते हैं स्लोप on crime और इसको क्या बोलते हो एरिया एरिया आयन occupом किया बेर होटेग जाख यानि अनि स्लोप इंटर तो वो रिदे देगा और नहीं आपको क्या देदेगा तो आपको क्या देदेगा चाज़ लिएवने बात के था ओम स्लोक और ओम थी एदा यह ता कि कुई है यानि वी डारेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई और इसी पहरी इसी इक व्यादिना अगा आया डाओ इसे से आप आई के भी नहीं है और युदु किया? अगर कोई भी बहुत जादा है किसा कंड़क्टर है वह कंड़क्टर कि वैलू कम होगी तो इस पड़ते सुपर कंड़क्टर आगे बताएंगे आपको सुपर कंड़क्टर किसको बूलते हैं वह वायर जिसकी रेजिस्टेंस और मुझे जीरो होती है और अलमोस जीरो प्राक्टिकली तो अचीव करना बड़ा मुश्किल है लेकिन हम फ्रिटिकली पढ़ सकते हैं जैसे आगे हम लोग पढ़ेंगे कि टेंपरेचर के साथ हमारी रेजिस्टेंस की वैलू क्या होती है चेंज होती है तो रेजिस्टेंस क्या था फ्लो अफ रेज क्यों है क्योंकि आपको पता है कि जब भी एलेक्ट्रोंस या चार्ज किसी भी कंड़क्टर से मूव करता है तो देर इनॉर्मस नंबर फॉलीजिस्ट इदम धर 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 चल रहा है अब हो कुलीजन इतना ज्याधा हो रहा है कि भाई वो रुकावट हो गाई होगा तो इसका यूनिट क्या होता है विटा ओम और इसका करेंट का यूनिट भी क्या था हमारा है तो पता ही है आप लोगो समझाने की ज़रूद तो मेरे को है नहीं यह तो प्रीवेस क्लास में दो डिसकस किये तो लिख दिया धकल के करेंट किस किस चीजों पर डिपेंड करता है तो सबसे पहले रिजिस्टेंस की बात क अब किसी भी किसी भी किसी भी कंड़क्टर के अंदर जो रिजिस्टेंस क्रियेट हो रहा है अब जितने लंबा वो इंड होगा उसको उतनी मुश्किल होगी एक इंड से दूसरे जाने में तो वही रिजिस्टेंस किस चीज़ पर डिपेंडेंसी है अब इलेक्ट्रोन को क्या है ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ा है विचारा ज्यादा को उसको अब सहना पड़ा है पहले के रिस्ट्ट में तो सबसे पहला जो डिपेंडेंसी है और लेंथ अप्ट्रोन के साथ कैसे चलता है बटा रिकली पर पूस्ट एनि मैं लिख सकता हूं रेसिस्स्टेंस एस डियरेक असा मैं भी इसस पर करेंगा फिरेक्टी फ्रोर्पोर्शनल थू गार लेंख गो लोग हूं तो यनि मैं इसको अगर शॉट्कट में तो मैंने एक लाइंग्वज में लिख दिया अगर मैं इसी चीवको शॉट्कट में लिख भो that is r directly proportional to L yes sir area of the temperature sek measure area of temperature we have the area of cross section of the conductor सिलेंडर जो होगा इंसाइट यह वाला जो पार्ट होगा इट इस धेरिया और सेक्षिन होगा रिजिस्टेंस की वैले उतनी कम क्यों की रिया प्रच्ट्टन बढ़ने का मतलव इस स्पेस क्या हो जागा बढ़ेगा अब इस क्या हो भी आप पहले के रिस्पेक्ट में थोड़ा तो जादा उसको स्पेस मिलेगा जाने के लिए तो सेकेंड नमर अमरा क्या हो जाएगा एरिया ओफ प्रसक्षिन आफ दे अगर इन वर्स्पीपर पेसिन अलोगा अ एरिया ऑफ क्रस्प्स्षेक्षन ओफ द और यहां कैसे ए इन obt प्रोप्रोशन divers EU अल्ट बढ़े की इन एंदक vielen इसदेंज बढ़े इस इनुवर्सली प्रोपर्शनल तो अर्या ओफ प्रोस्च्ट्टि जिसको अगर मैं शॉटकुत में लिखू। से बढ़े अर डियरेक्टर ली पर गोर्शनल डॉप पर एक से इस तरह किस पर डिपेंड करेगा मैं अरिया चेमप्रेचर भी बोल सकते हो मैं अप्रिय बूसके हैं अब को पर का वायर है उसकी रिजिस्टेंस पुछ और होगी ऐलमुनाइयम का वायर है तो उसकी क्यों होता है तो सबसे पहला तीसरा नंबर जो मेरा फैक्टर्स जो होगा डैट इस थार्ड नंबर जो फैक्टर होगा डैट इस नेचर ऑफ मैटेरियल कि इस नेचर ऑफ मैटेरियल अफ द अपना हुआ अब सबसे कम मैं आपी बोलने कि सबसे कम सिलवर का अगर सिलवर की वायरं करेंगे तुमिए अच्छा बात लेकिन जेनरली सिल्वर की वायर हम क्रिएट नहीं कर पाते हैं विद्धर आपको पता है कि सिल्वर एक ऐसा मेटल है जो तो कॉस्टली है ना इसलिए हम क्या करते हैं इसलिम कॉपर का यूज़ करते हैं कोपर और सिल्वर में ज़ो ज़ादा डिफरेंस नहीं है यह खोता की कॉपर बहुत ही खराब है ऐसा नहीं है यह खोता सिल्वर अच्छा तो है लेकिन उसके रेस्पेक्ट में कॉपर सस्ता पड़ेगा और उससे थोड़ा बोड़ा कम ही ह हमारी रिजस्टेंस या रिजिंस्टिविटी है इसलिए हमारी रिजिस्टेंस ज्यों है वो मैंटेरियल पर भी डिपेंड करती है उनल टिपेट कर दो The resistance of a conductor depends upon nature of the material, different materials have different resistivity, or resistance, if we increase resistance, we will discuss The fourth point is what is the temperature of our resistance. You know that the temperature of the molecules of vibration, molecules of collision change. Generally, we are discussing the conductor, so I am taking the temperature. The temperature of the molecules of the molecules of the molecules of the molecules कैसे चेंज करती है यह टॉपिक ही आही जाएगा तो अगर कंड़क्टर हो कि यहां पर दो चीज़ें में बता रहा हूं अगर कंड़क्टर होगा तो अगर आप तेंपरेचर बढ़ाओगे तो रेस्टर बढ़ेगी क्यों बढ़ेगी यहां अभी आपको इतना है लेकिन अगर सेमी कंड़क्टर होगा आपको पता है सेमी कंड़क्टर का बहुत बुरा इंसुलेटर भी नहीं है और बहुत अच्छा कंड़क्टर में नहीं दोनों के बीच का है तो उसका मुलों क्या बूलेंगा उसको मुलों होगा टेंपरेटर को बढ़हाओगे ता आपकी रिजिस्टेंस कम यह कम होगी जिस्क्र विए विए में विल डिसकुस्टल्ध टेंपरेचर तो फोर सेमी कंडुक्टर थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा यह कुष्चन आता है इसमें से पॉर सेमी कंड़क्टर में क्या होगा कि अगर मैं टेंपरेचर को बढ़ाऊंगा तो रिजिस्टेंस कम उल्टा होता है इसलिए अगर टेंपरेचर को घटाएंगे तो रिजिस्टेंस बढ़ेगा जैसे कभी तो भी क्या होता है इसलिकन जर्मेनियम गैलियम आर्स नाइड यह मेन एक्जामपल से सेमी कंड़क्टर के जैसे मैं इसलिए बता रहा हूं कि कभी कभी अब्यक्टिव कुशन में आपको दे सकता है इफ इंकरीज टेंपरेचर ऑफ सिलिकन इट्स रिजिस्टेंस विल बी यह रिजिस्टिवीटी विल बी सिलिकन का दिमाग जाना चाहिए कि क्या सिलिकन का मतलब क्या है वह सेमी कंड़क्टर है तो अगर इसका टे अब्यक्राइब करेंगे वहां पर कम डिटेल में पढ़ेंगे कोई प्रॉब्लम अब यहां पर आता है कि आपको भी पता है कि resistance is actually the collision of electrons the real cause is the when the electrons flow you have in the charge flow inside the conductor then there is enormous number of collision and due to this collision the electron does not gain up more speed electron जो बहुत आदे speed acquire नहीं कर सकता है तो भाही इसका मत्तब की मैं बोल भी रहूं की due to resistance the the real cause is the resistance and with the help of resistance your current will be reduce जितने ज्यादा resistance रहेगा current उतना ही क्या होगा क्यों कि यहां पर पिकाता है मेरा कंड़क्टेंस का मतब चंड़क्ट करने की छमता चंड़क्ट करने की इस कि क्या होगा उसके resistance का उल्टा हो जाएगा क्योंकि रिजिस्टेंस जादा तो तो बुरा कंड़क्टर हो जाएगा फिर जितने ज्यादा होगा उत उतने कम होगा यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं इन और्गनिक चल गुए तो फिजिक्स में हाफ लाइफ नहीं तरन नसे माइब तो फिजिक्स में वह आएगा रेडियो अक्टिविटी में नुक्लियाई जाएंगे तो वहां पर रेडियो अक्टिविटी है है अधरी में आएगा उसके वाद सेमी कंडुक्टर टॉपिक बचेगा नुक्लियाई जाएंगे तो वहां पर रेडियो अक्टिविटी है रेडियो अक्टिविटी में हमको पढ़ना है हाफ लाइफ नाम पढ़ेंगे आफ लागी स्वालूशन वेगर सब कुछ पढ़ च अधरी आप नरसरी वाला सबाल पूछोंके तो यह बहुत आएंगे सब्सक्राइबा तो अधर पढ़ें आप उसना याद नहीं है मैंने 12 पी अधर पढ़ा था यह एट्स वेरी लॉंग वे अग्या श्राण, अविया सुपना एक तुम्हें तुम्हें में भूल गिया। सब्सक्राइब जाए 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 जा सबसे पहली बात यह है कि आपको क्या आता है क्या नहीं आता है दुनिया को इसे मतलब कर देजिए आप क्या परफॉर्म करोगे लोगो जानेगा यए라고 वालो बहुत अच्छा जान रहे हूं, बट यू गो तो इन निट एग्जाम और यू परफॉर्म वेरी नर्वस, वेरी डिजन परफॉर्म वेल, तो अब निट वाले वो क्या पता कि आपको कितना नॉलेज का बंडार लेके बैठे हो, उसको तो इससे कोई मतलब है नहीं, आ बहुत अच्छा लड़का था, तो इतना नंबर कम कैसे आगे, ऐसा हो जाता है, कि बच्चा बहुत मेहनत किया, बहुत पड़ा, माक्स कम आ गए, तो माक्स सही बात है, जज्जमिंट का एक तरीका तो नहीं है, 100% आप किसी के नंबर को देख के शीरोटी नहीं दे सकते हैं, इसको नहीं आता है, लेकिन अब लाजिकली अगर आप कहीं पर भी जाओगे, आप कोई भी किसी को बहुत होगे, तो वो तो फिर नंबर के बेस्स करना होगा, तो हायर विल भी प्लेस अपवर्ड, और लोर विल प्लेस डाउंवर्ड, तो वहीं बात है, कोई आदमी का पैमाना होता हो, तो नंबर देख के जज्ज करेगा आपको, बाकी मैं यहीं नही जरू होगा, आपको भी पता होगा, कॉमान इंवर्सिटी इंट्रिंस ट्रेस्ट, जैसे हम रहते हैं, क्लास में बच्चे ऐसे होते हैं, आता तो बहुत कम है, पर एटिटूट बहुत जाता दिखाता, उन से एक कोर्शन भी पूछ लो तो फिर बस उनकी हालत क्या होगा, आपको ऐसा बच्चा मिलेगा, फुदकेगा, पूरा बोलेगा, क्लास में थोड़ा सा उसको शुआफ का भी नेचर होगा, क्या चलो दिखाना है, थोड़ा क्लास में, फॉर्मली कुछ भी कुशन पूछेगा, तो टीचर को समझ में आ जाता है, समझ समझना, जो एक्स्प इसका मतलब ही निकों कुछ नहीं आता है, होता है बहुत चुपा है लेकिन बहुत कुछ आता है, यस सर, इसवार ऐसी हुआ हमारे स्कुल में, जादा बोलते थे न, जादा बोलते हैं, उनके बोड माय है, मतलब 50-40 नंबर, केमिस्टी में, जो सांत रहते थे थे न, उसके उनके, मतलब 70-65 से उपर ही आये हैं, सब्सक्राइब, जादा बहुत इंट्राक्ट भी नहीं करेगा, टीचर से, कभी पूछेगा भी तो शायद पूछ लिया, या टीचर कभी उसको खड़क रहा, बटा कोई प्रॉब्लम है, तो सर हिला देगा, हाँ या ना भी नहीं तो हर टाइप के लोग होते हैं, सब्सक्राइब इसी बात हैं अगर कंड़क्टेंस जादा, तो कंड़क्टेंस काम दोनों एक दूसरे के क्या है, opposite behavior है, है कि नहीं, तो मैं क्या लिख दूँगा, इसको ऐसे भी लिख सकते एक तो यह फर्मूला हो गया कि अगर आपको रिस्टेंस पता है तो आप डिरेक्ट ली उसका रेसिप्रोकल कर दोंगे आपको अपिस तो एक और तरीके से लिखते हो तो जीज उकल टू वोल्टेज के टॉम्स में लिखोगे तो जीज उकल टू क्य अगर बआब किया लिख सकते हो आई पोटेंशय manifest के टॉम्स में रहे घाजता फर्मूला लगा करगा होंगे अगर रेद्धेंस के टॉम्स में रहे干 ठहुत सब्सक्राव पोल रहे हैं अगर यहां पर मैं यूनिट की बात करो इसके कि बहीं ella यूनिट क्या होगा तो यहां पर हम क्या लिख सकते हैं महों क्या लिख सकते हैं सीमेन कि साइमेन भी बोलते हैं साइंटिस्ट का नाम है यह विसी करें तो उनके तीनों कर सकते हो महों ओम इनवर्स भी बोल सकते हो महों या साइमन या सीमेन जो भी कहना इसको एस से इंडिकेट करते हैं इसको इसको इंडिकेट कर सकते हैं यहां तर तो कोई प्राब्लम नहीं हो जाता है बटा रिजिस्टिविटी अभी दो चीज़े जब हम लोग डिपेंडेंसी की बात कर रहे थे अभी जो फैक्टर्स जो डिपेंड करता है उसकी जो बात कर रहे थे उसमें सिंप्ली मैंने बोला था कि रिजिस्टेंस चार चीजा पर ठीकशन करती है तो अगर आप अगर हम बात करें यहां पर तो क्या आ रही है और कि यह तो समझमें钟 दूसरा क्या हो जाएगा रेजिस्टेंस डैरेक्ली प्रॉपोश्टनल टू लियर है दोनों को मैं मिला देता हूं तो दोनों को मैं मिलाओंगा कन्बाइनिंग गोठ इक्यवेशन तो यहां पर क्या आएक है कि अगर और हम दयरेक्लिग पॉपोशनल हटाएंगे तो हमसें्ट लगा देंगे हापर अगर मैं यहां पर डारेक्लिग प्रॉपोश्टनल लॉट सद आऊँ को वह हो जै क्या बोल रहे हो इसमें भाइट कापा बोलते हो यहां यह जो है ना यह यह मेरा क्या प्रपोर्शनलिटी कॉंस्टेंट जिसको हम लोग क्या बोलेंगे रिजिस्टिविटी अब यहां कोई बोले की बोले कि रिस्टिविटी क्या है तु रिजिस्टिविटी क्या है लिखांगर और दोनों को मैं यूनिटी पूट करता हूँ यहां लेंट यूनिट यूनिट है एरिया भी वन यूनिट है लेंट लेलो इसको वन मीटर लेलो तो अगर दोनों होगा है यहां पर मैं गर करूं इफ is equal to one meter यह वन यहां पर आप यह वाला मेरा यह वाला फंडा आगया मेरा तो मैं इसको लिख सकता हूं कि रिजिस्टी वीटी the just P t b t is sorry is numerically equal to the resistance of a substance having unit area having unit area of cross section and unit length अच्छा अब रिजिस्टिविटी का यूनिट बताओ अगर मैं बात करूं रो इस इकल टू जो मेरा है रो इस इपल टू आर ए बाई एल है सिंपल फंडामेंटल यूनिट जो से निकाल सकते हो रिजिस्टेंस का यूनिट क्या हो जाएगा ओम एरिया का यूनिट इस तीविटी इस ओम मेटर अच्छे हैं यहां पर बात है ना जेवसे अभी हम रिजिस्टेंस के बारे में बात रहे थे कि रिजिस्टेंस जो सब चार चीज़ों पर डिपेंड़ करता हैंगे तो रिजिस्टेंस पर करेंगे ने एरिया पर तर यह इनई पर नहीं करेगा यह समझे बस डिपेंड करेगा वह नेचरी बदल दोगे कंड़क्टर की तो नेचर पर करेगा और किस पर करेगा टेंपरेचर तो जैसे सवाल आया था तो मार्ट में कि अवायर ओफ रेजिस्टिविटी रो वायर ओफ जेनरली इसमें बच्चा गल्दी कर नेचर आप मेटेरियल पर करेगा पर कि घुछ और होगी सिल्फर की कुछ और रही रिपेंड कर दो उसके अरिया को कम कर दो दो डिपेंड्स अपन नेचर दो मेटेरियल तेंप्रेचर तेंपरेचर नेचर अप मैटरल पर डिपेंड करेगा यह मैं बोल रहा हूं बट बट लेंथ और एरिया पर नहीं करेगा अब कितना भी उसको घटा दो उसका लेंद को की काट काट के काट के काट के सब्सक्राइब के छोटे से तुक्ड़े मिले क्या हां resistance तो डिफरेंट मेनिंग इसको समझना बच्चो के दिमाग में रहता है कि लेंग को दूगना होगा लेकिन रिजिस्टिविटी पे कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है इसलिए ध्यान रखना है हमको कि वह रिजिस्टेंस का कुष्चिन है कि रिजिस्टिविटी का सवाल आ रहे थी मार्क्स में कि इध वायर नुए रीसिटिविटीरो कि वायर ओफंइस्टिविटी रो Ayese stress ट्वाइस स्टेस्टिवाइस मतकि घृस थे स्ट्रेस प्याइस चा trafficking जोर्डिए उसके लेंड को आपने खीच के दू लीघए कि ऊठीड तो इसा नहीं होता है यह देखना आपको कि किसका सवाल हमसे पूछा जा रहा है तो सबसे पहले हम क्या कहेंगे ए the resistivity does not depends upon length and area of प्रॉस्ब्सक्श्श्ट तो लेंथ पे करेगा ना एरिया पर सेक्शन पे करेगा विच अपॉन किसे करेगा नीचर अपन तेम्टर पे नीचर आफ न आइसटेर अटेमरेटर आइस अटत इम्टर अट्रेमरेश सोफ मेंट यव्ट से चैनल अट को च तो क्याओ नेचर पर हको इन चीज़ों पर आपको रेजिस्टिविटिटा करना है तो थो हम क्या बूलेंगे रहतर तो है करन्ट को क्या बोलेंगे एप ही प्रम यह पड़ेगा तो यह भी पड़ेगा यह गटे कि यह विद्विक लेकिन रेजिस्टिविटी क्या है उसके यूनिट लेंथ की बात करता है यूनिट लेंद का रेजिस्टेंस यह कहले एक मीटर करेसे जैसे आप जाते हो नो खरिंदने अ सिंगल पीश का जो हो पूरा कलेक्टिवली पचास होगे हैं ओम्मीटर एक-एक मीटर ओम्मीटर या यह कह सकते हो कि यूनिट लेंद्ध और यूनिट एरिया का जो रेजिस्टेंस होगा वही रेजिस्टिविटी होगा समझ यह बात आप यहनी आप कोई वैयर लो अप यूनिट लेंद्ध लो अग games एक यूनिट लेंद्ध लो यूनिट एरिया लो उसका जो रेजिस्टेंस हो आप एक लंबा सा यू बढ़ बढ़ है कि टिए हैं अम पी तुट काई है तो कितना बी लंबा हो आपको लेना योलिक में पॉंट कर नही है मैं इसमें से मैं काट लूँ इसमें से मैं निकाल लूँगा और क्या निकाल लूँगा इसमें से यूनिट लेंध और यूनिट एरिया निकाल लो तो यूनिट लेंध और यूनिट एरिया का रेजिस्टेंस तो हर यूनिट लेंध और यूनिट एरिया का रेजिस्टेंस क्य गुसा कुछ की नहीं यह सर्शी पेटा समझ मैं आपको यह सर्व तो रिजिस्टि या कह सकते हो कि रिजिस्टि वीटी डग नौट डिफेंट सपन शेप लें तर अरिया की बात हो गई तो शेपन साइस शेपर साइस पर टेपेंड नहीं करता है एक तो होता है आपका सेमी कंड़क्टर एक होता है इनसूलेटर आप बदाओ किसकी ज्यादा होगी वह इंसूलेटर की सार्व इंसूलेटर की ज्यादा होगी उसके बाग ज्यादा होता है जैसे नाइक्रोम जिनली हिटिंग जो इलिमेंट होता है उसमें हम नाइक्रोम यूज करते हैं क्यों नाइक्रोम की रिजिस्टन्स बहुत ज्यादा होती है तो करेंट जेम उसमें फ्लो करेगा तो हेटिंग जादा होगा वैसे ज्यादा लॉसों लॉस्ट होगा क्लिए रहे तो यानि अगर मैं सिक्वेंस की बात करूँ तो सबसे ज्यादा इंसुलिटर इसमें तो कोई डाउट ही नहीं होगा उतके बाद मैं क्या बोल रहा हूं एक बीज में ले लो लो आ है उसके बाद किसकी होगी सेमी कंड़क्टर सबसे मीनिमम किसके लिए होगी तो बहुत करोंगे तो कंड़क्टर में जो मीनिमम म मोव लोगं पड़ा की अच यहां पर insulator में ज़ादह किये वहुत ज़ादबों ज़ादह वहुत ज़्याद हरब सबसे मैक्सिमम किसके लिए हुगी कि आपको पता है सी कि व्हाइन शुलेटर में तो कम ज़्यादा होगा दा जिसे यहाँ नहीं सकता अंदर मत्फा मार लों नहीं करा से इंसुलेटर में सबसे जाधा मैक्सीमम जो होती है वो ती क्वार्ड्स आप इसमें पढ़ें गवें क्वार्ड्स चरह तो मैकनिकल प्रप्रपटी दफ सॉलिट्स मेंख कहां पढ़े हो जारेया तो मैक्सीमम जोगी डैटीज सबसे ज्यादा होते ही है लेकिन उन सारे इंसुलेटर में फ्यूस्ट क्वार्ट मैक्सिम होगा और सिल्वर में सबसे कम सबसे चलिए अब यहां पर अगर मैं बात करूं अभी चो मैं अगर माली जी मैं इस्ट्रिच करता हूं तो आप बोलो के सरे स्ट्रिच कर देंगे तो रिजिस्टिविटी पे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन मैं करो मैं स्ट्रिच कर दूँ दुगू ना इसक पर विजशु आजिएका पका सभ जैगा थी जखर बॉली सर्ऩ अमे परेजिस्टिविटाधोट हुआ है को इस कुछ सब बात अप्र नेखेंऐ थोड़ी न जब दिगा थे स्ट्रिच अब आपने चलिच siè्ए इसा नहीं है थोड़ा एंसर गलत है आपका वह इसलिए कि मैं खीच रहा हूं अगर मैं सीधे यह तो इसको समझो थोड़ा इससे कुश्चन आता है अच्छली आपके सी इसे मालो एक वायर है यह वायर है अभी सिग्रान वायर अप्लोग निदिख्ड़ा है यह तो इसका में इससे पर मालो पहले इनिशिल इतना लेंथ ता इंग अमनेसमे जोड दिया इतना लेंथ हो यह तो यह तो कर दिया इसके लेंथ को बढ़ा दिया मैंने इसके लेंथ को पहले इनिशिल इस दिस वाज द लेंथ उसके बाद मैंने इसको लेंथ को उतना वर बढ़ा दिया यह तो मैं कहेगा तो मैं कहूंगा सर ट्वाइस क्योंकि मैंने इसमें चेंज गया लेकिन अगर मैं इसको खी तो अगर मैं इसको खीचूंगा कोई बीची देखते हो उसकी मोटाई कम यहां सिर्फ लेंथ नहीं चेंज हो रहा है अगर कहीं पर वल्ली लेंथ इस चेंजिंग देन आपका अरिसर सही था किसर ठीक है ट्वाइस करेंगा ट्वाइस हो जागा कोई प्राब्लम नहीं इस में क्या दिक्कत तो मैं करूं ठीक मैं भी कर रहाँ कि ट्वाइस हो जागा कोई प्राब्लम नहीं लेकिन इफ्यूर एस्ट्रेचिंग अगर आप उसको इस ट्रेच कर रहे हो तो प्राब्लम है कि सर अगर मैं स्ट्रेच करूंगा तो उसी रेशियों में एरिया भी कम हो जाए जैसे आपने दूगुना कर दिया तो एरिया तो हाफ हो जाए पहले एरिया क्योंकि वालुम तो एल ही तो जोड़ दे तो कोई प्राब्लम नहीं लेकिन अगर इसको खीचोगे तो माल लो कि इसका लेंथ जो ट्वाइस हो गया कि अगर आप करते हों किसी भी चीज को पर स्ट्रेच करोगे यह जान लो कि उसका एरिया जो होगा उसी रेशन जैसा आपने तीन हुना कर दिया थे वाई थी हो जागा क्योंकि यहां पर वालम कितना होगे यहां पर मालल आपने लेंद्ध को टूए कर दिया अब थनी को जाएगा तो यहां पर यहां पर टो लेना पड़ेगा तभी फिर वालम ऐल ली आएगगगी वालम तो दूगुना नहीं हो सकता है आपको पता है आप मैथ में कुश्चन बनाता हुए वालम तो किसी चीज़ के नहीं बदल सकती है तो यहां पर स्ट्रेचिंग न बाएगा तब आप दुगुना नहीं करोगे option में आपको दिया रहेगा ट्वाइस लेकिन आप क्या करोगे कि जितना ratio में आपका resistance क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा उतना ही ratio में आपका area भी क्या हो जाएगा तो यहां पर मैं कह सकता हूँ वरेस्टिवीटी यह रेसिट्ंस तो यह अजिए उसरेच्ट दॉइर के जिणरली आपसे कुशन आएगा भी तो यह थो आएगा तो माले जी कि आपने एक जिसक्ता कुप पता होगा और वो पता होगा की R directly proportional to L by A यह तो पहले से याद वी डिली होगा आफ कोई पीची जुक Look लेकिन आप इसको ऐसे लिख सकते हो एक्स टू इस इक्स टू इस एक्स टू इस एक्वल टू यहां भी मैंने किया है आरवन रेश्यों तो लिख सकता हूं मैं अब माल लेजे अब माल लेजे यहां पर हमको क्या करना है कि एक वायर है सिंपल एक वायर है यह वायर है यह वायर है अब इस वायर की कुछ ने कुछ एरिया होगी जो भी होगी अब इसको मैंने स्ट्रेश्ट कर दिया पुछ जोटा बनाता है तब यह उसमें रहो गया है गया रहा है समझ में आण आण आप लोगो समझ में ताबलोगो अब मेशा आपता है कि वहां रिए इंटेलिएट यॉल रिंटेलिजेंट येस सर नो सर नो बड़ा वाज सर अभी सर इतने नहीं है सर तो टेस्ट न पता चलेगा इस बार संडे को टेस्ट है नो लेकिन टेस्ट में नंबर कम है तो उसे मायूस नहीं होना है इंप्रूब्मेंट करना है मैथ के लेबल का पेपर है अब इसे समझ लो अब लगे कोशन जाता हूंगी नहीं ऐसा भी नहीं है लेकिन थोड़ा सा बाइलोजी वाँ नीट के लेबल कर तो नहीं नीट से अब लेबल कर ठीक है ना कोशन मेरे पास आज आया है मेरे काज रिवीव करके देना भी चाहिए लेकिन मैं नहीं दिया हूं लेकिन आज रात में दूँगा सर थोड़ा कोशन के लेबल कम करना दीजिए फिर जादा हो यह तो पिर तो आंसर भी नहीं आएगा मैं बहुत ड़ी है लेकिन को शाम लेकिन के लेबल फोड़ा सव जादा हाई है मैंने बोला भी है छेटिन सरह है वह पेपर बनाये मैंने बॉला प्राक्टिस में नहाएंग गंता तलाब में डालेंगा तो बेटर है ना तलाब में इसी ने हुगा हमारी लिए बड़ीर आय नाला वाला में तो निकल लोगे तो नीचे वाले में लेंग वी होगा हां शाक्षी दर ध्यान दी हुई हुए हम उबर बात करें शाक्षी दर ध्यान है ठीक होटा टूए डिपक ने बचाया है कि आप लोग अगर बाल वन पकड़ के चल रहा है तो बड़ा गवड़ हो रहा है वह वह वैसा तो नहीं है इस अब जाधा टॉपक भी कवर नहीं पाते जखे को अब यह वाला जो मामला है मेरा पढ़ते हैं बीची कि बाओ करते हैं यह वाला जो मामला है डिक बीफोर स्ट्रेचिंग और यह वाला जो मामला यह क्या है आफ्टर स्ट्रेचिंग आप कुश्चन ऐसे बना सकते हो कैसे बना हो गया आर वन बाई आर टू इस इक्वल टू एल वन बाई अब एक हम यह फर्मूला तब लगा सकते हो कोई प्रॉबलम नहीं मताब जब भी ट्वाइस दिया हो कुछ भी दिया हो तो यू कन अब त्वी आपका कुश्चन आ रहा है जैसे बसी बोर्ड में आ रहा है आप यह लगा सकते हो लेकिन एक जेनरल कॉमन फर्मूला बना मैं ब तो मैं यह ले लेता हूं कि माल लेजी कि एक वायर को इन टाइम्स स्ट्रेच कर दिया गया तो हम मैं लिखना हूं लेट वायर ओफ लेंद्ध इनिश्यल लेंद्ध उसका एल है स्ट्रेच एन टाइम्स ओफ इट्स ओरिजिनल लेंद्ध के एन टाइम्स अपने स्ट्रेच कर दिया आप एल वन इस इकल टू क्या माल लो एल तो एवन इस इकल टू क्या माल लो ए लेट्स में कर लेता हूं अब आपने क्या कर दिया एल टू क्या हो जाएगा अब यहां पर एटू क्या हो जाएगा उसी रेश्यों में कम हो जाएगा इनिशल रेजिस्टेंस उसकी आरवन जो है उसको आप आर ले लो और आरटू जो है वह आपको निकाल रहा है तो सिंपल उसी फर्मूला पर लगा दो क्या मैं बोला हूं आरवन बाई आरटू इस इकल टू क्या हो जाएगा बट्टा एल बहुल भी गया ना मालो फर्मूल आप भूल लगे फर्मूला तो याद रखनी के जलोत महीं तो लेंध के साथ डारेक्ट्रिय प्रोपुष्णल यह तो आरवन उपर तो लबन उपर एटू सामने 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 अईन्वस्ट्विभर सिंदेखो नीचे यह तो एल आरवन उपर रूपर है और आरवन उ तो अ कितना हो गया यह बाई यहीं पर क्या हो जाएगा यह बिकेंसील गयाको 사ट किरेगा डी ग। वण भाई इंटम पर डोट क्या हैगा अपराइव तो इसक्वाइर ऊच्वाई एंट सिंपल है सिंपल यह फर्मूला लगा के आप कोई भी कुश्चन बहा बना सकते हो जैसे फ़र इक्जाम्पल आपको दीवा है वायर ओफ रिजिस्टेंस फॉर ओम बार खुल रहा हुए अवायर ऑफ रिजिस्टेंस फॉर ओम इस इस ट्वाइस ओफ इस लेंग वाट विल बी मिव रिजिस्टेंस प्लाइब एक ट्वाइस पार्ट टू र्ट्र बख्री इस इपल्ट क्या एक तुरिक है ऑदा नहीं है फोर आर हो जाएगा यह सब्सक्राइब और उसको ट्वाइस कर दिया आपने तो ट्वाइस करो इस एंड टाइम्स खीचा गया है उसकी वैलु आप क्या करोगा यहां पर अब यहां पर आज एक अंडुक्टिवी टी जैसे वहां पर हम रिजिस्टेंस तो उसका उल्टा क्या आया था और उसका और हिस्टिविती उसका रेसी प्रोपल क्या हो जाएगा अगा तो यानि आप क्या बोल सकते हो कंडुक्टिवी टी तो क्देश्टिविटिपक्प क्या बोलोगों बैटा रिच प्रो कि लौफ वसिंगे इस्टीविटी सीक्मा कॉल बात याद रखुआ यहां पर मैं बताना पुड़ा भूल गया हूं कि जजी स्टीविटि का एक और नाम है कि कल नाम से कभी-कभी जे भीरली विटीग लिखा थे बाट एकhistory का ले सकते हैं सो तो औहार पिस्पी रिजिस्टीविटी का कल नाम है स्पेसफिक रिज डिया और कभी कुश्चंक मेझे स्पेसिफीक रेंस्टेबिटि डिया हो में समझ लोग रो धिया हूँ जहन draft हो आइज बट कभी कभी दिया जा सकता है तो conductivity को stigma ऐडिकेड करते हैं तो मैं क्या बहूं the resistivity sorry so reciprocal reciprocal of resistivity is known as conductivity reciprocal of resistivity in a Sigma is equal to one by Rho अच्छा वो इस इकल्टू क्या आया था मेरा आरे बाइल यहां तो यहां पर मेरा सिग्मा इस इकल्टू क्या हो जाएगा यह भी फर्मूला में लगा सकता हूं वो सिच्वेशनल है अगर मेरे को resistivity दिया है तो मैं direct reciprocal कर लूँगा वहां नहीं जाओंगा अगर मेरे को resistivity नहीं दिया है तो मैं L Y R A करो यहां तक तो क्यों दिक्कत नहीं अच्छा एक और चीज़ यहां पर मैं बता दूँ के अगर इसकी unit की बात करूं तो वेटा बताओ क्या होगा क्या होगा इसका क्लेक्टिवली क्या हो जागा इन्वर्स या इसको आप क्या लिख सकते हों क्या लिख सकते हो या पिसको क्या लिख सकते हो या इम इन बीटर इन्वर्स क्या इन्वर्स तीनों में सब कोई भी हो सागा ओए अब और क्या बताना था मेरे को बहुत चलिया प्याजी वे कोई था अधिकर कर्बन रिजेशन यज़क इसमें नीट में से कुश्चंद आता यानि कलर कोडरिंग और इसका सब या तो सर आप मेरे को वोल्ट मीटर दो या मेटर दो और वायर को मैं कनेक्ट करूँगा फिर मैं वायर से करेंट को फ्लो कराऊंगा फिर कितना वोल्टेज दिया कितना करेंट फ्लो हुआ तो मैं R is equal to V I लिगके बता सकता हूं सर ऐसे देखके तो मैं रिजिस्टेंज नहीं सारे लिखा हुआ है उसके तो मैं उसकर करें जया सकतें सब्सक्राहथ यह बिचले का नीधों इसे जिखा हो आपको यह कुछ ऐसा होता है वो जो कार्बन रिजिस्टर्स होता है वो कुछ ऐस तो बहुत आसान टॉपिक है इस बार इससे नीट में कुश्टिन भी था आप देखो गए अभी नीट का कुश्टिन आपको ऐसे रहता है और यहां पर क्या होता है न कुछ सर्कल्स बने यह होगे इसको बैंड गोलते हैं ऐसे रहता है बिल्कुल दोनों तरफ वायर लगाते भी आपको एक्स्परिमेंट करने गले इंजिनियरिंग भी आप करोगे आपको बहुत दारा सर्किट हमको करना पड़ता है तो वहां पर भी चुटे-चुटे-चुटे रिष्टों सा अधिया कैसे कलर को देंगे क्योंकि यह डिटरमाइंड एक्सपरिमेंटली डिटरमाइंड किया गया इतका वैलू और उसी हिसाब से इसको कलर कर दिये गया ताकि आप देखो क्योंकि लिखा रहेगा तो वायर पर पतला लिखा ओना बड़ा गजब बात है फिर दिखेगा इसके रेजिस्टेंस की वैलू बता सकते हैं कि इसकी रेजिस्टेंस कितनी है अपरक्सिमेटली थोड़ा बहुत एरर रहता है ऐसा नहीं पांच से दस परसेंट का एरर भी रहता है बट आप इस कलर को देखने यह जो बैंड दिया हुआ है यह जो कलर का बैंड दिया इस ही को वह लोग बोलते कलर कोडिंग और कलर कोडिंग फ्रेसिस्टेंस की बात करेंगे विटा तो सबसे पहले मैं क्या पक्राईड गोलओं कितने सरकाल से चार्थ सरकल की कुछ ना कुछ वैलू है ए ना पहला बैंड जो है वह फस्ट है दूसरा बैंड जो है वो सेकंड ये तीसरा बैंड जो है वो नमबर औफ सीरो ये टेन पर पावर आप समझते हो तूँ यह फ्रस्ट डिजिट होगा फ़र्स्ट में फ़र्स लिग ऐं सब्सक्राइब करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा अभी बस इतना समझो कि पहला बैंड पहला पहला फैला धिशित दूसरा फिड दूसरा तोलेंट तीसरा क्लर तीसरा सथाकलर उतना टोलेंट्स उड़ी तीसरा कलर नमबर ऑफिक ट इतना कम जादा उसकी हो सकती है यानि मैं यह बोल रहा हूं फॉस्ट बैंड यहां पर कौन सब्सक्राइब यह फॉस्ट बैंड क्या हो जाएगा फॉस्ट बैंड इसकेंड बैंड बहुत आसान है बहुत आसान अभी मैं समझाओंगा सेकेंड बैंड जो है टिस सेकेंड डिजेट उसके बाद आगे बैटा मेरे थार्ड बैंड नम्मर ओफ जीरो डिलिग सकता हूँ करिका यह सब्सक्राइब जयाएंगा नंबर ओफ जीरोजरो त यैनि उतना जीरो यांट नमबर ओफ जीरो शेसा का मतब पावर टेंड और फोर्थ बैंड जो है जिसको आप दी मान रहे हैं यहाँ पर फोर्थ बैंड जो है वो क्या हो जाएगा टोलेरेंस लेकिन आपको पहले कलर का वैलू पता होना चाहिए यह यह जिए उसका कोई बड़ी बात नहीं बिटा मैं बोल ना हूं कि कारव इस पहले चार कलर के बैंड होते हैं यह ऑर्ट जो डीजिट हो रखना पड़ेगा आपको पता ही नहीं कि सर्ड और जाता हो जो डिजिट क्या यहां पर मैंने लिखा color और यहां पर मैं लिखा value तो सबसे पहला color जो शुरू होता है उसके पाद आता है brown, brown की value 1 जो शुरू करना है उसके पाद आ जाएगा red, red की value 2 उसके पाद orange, orange की value 3 उसके पाद आ जाएगा yellow, yellow की value 4 उसके पाद green, green की value 5 उसके बाद इधर लिखते हैं very very easy अगर नीटवीज बार आगे तो चार नमर का आपको confirm है sir, screen stuck है? नहीं है stuck green, उसके बाद में क्या हो जाएगा blue blue, blue का क्या हो जाएगा six violet, violet 7 उसके बाद हो जाएगा उसके बाद हो जाएगा white, white का हो जाएगा night यानि ये color हमको याद रखना है अच्छे उसके बाद tolerance भी याद रखना है fourth number का है tolerance है tolerance है tolerance है उसमें हमको क्या याद रखना है tolerance table ये तो color table हो गया तो यहाँ पर हमको रखना है color और tolerance और color में सबसे पहले आएगा gold अब बता रहो बता रहो तो अगर gold रहेगा तो plus minus 5% अगर silver रहेगा तो plus minus 10% अगर कोई color नहीं है no color है कोई bandy नहीं है no color है तो plus minus 20% tolerance का मत्तब यह हुआ है कि भाई हम तो expect कर रहे है 5% कम जादा उसका value fluctuate कर सकता है जिसे में अंदाजा लगा लिया कि इतना तो है अब आपको होगे सर मैं इतना color देकर मैं इतना कर दिया बट इसकी exact value 5% error उपर 5% के नीचे जा सकती है समयर बात कि नहीं जिसे मैं बता दिया सर इसकी value 95 से लेकर 5% कम करो 95 परसंट जादा करो सर इसकी value 100 is the on an average बट इसकी value 95 से लेकर 105 तक fluctuate कर सकती है वो tolerance हुआ कि इतना होगा अब यह तो आपको पता चल गए अब यह जो मैं बता रहूं नहीं यह पता चल गए सबसे पहली बात आपको याद रखना है मैं करूँ पहला कलर पहला बैंड दूसरा कलर दूसरा बैंड तीसरा कलर तीसरा बैंड तीसरा कलर उतना number of zeros और चौता कलर टोलरेंस अब जते देखते हैं कि example देखते तो आपको समझ में आएगा बगएर example के समझ में नहीं आएगा तो पहला example में देखता हूं कि लेट विसी वन एक्जामपल मुझे की example देख लिन दो जल्ली से तो मैं अप्रे से भी दे सकता हूं लेकिन यहां पर रहेगा तो एंस से भी पता लग जाएगा जाएगा यहां पर दियावाजयर से इस ग्रीन ए भी लेत सकता हूं फर्स्ट बेंड भी देसता हूं ध्यान रखना यहां पर कह रहीं इस एक मतलभ फर्स्ट वैंड ओ बोल रहा है इस ग्रीन उसके बादमें बोल रहा है बीज वायलेट C is orange and D is silver. Find the resistance. तो resistance कैसे आप find करोगे? मैं क्या बोलना हूँ? first color, first digit. तो first color कोन है याप पे? ग्रीन है. तो चलो ओब यह green. तो green कोन सा color है? 5. इन का जो code क्या है? 5. तो मैं क्या बोलना हूँ? पहला color, पहला डिजिक. तो क्या हो जाएगा 5? दूसरा color, violet. दूसरा digit हाँ? तूसरा कला नमबर इस यह तेन पाकवर चाहने यहानि यहांपर आप क्या कर सकते हो टेन पर फी यहां तिन जिरो लिख दो लिखो यह इंगत्र प्लूस-्माइनस ने पया प्लूस-माइनस फाइप सटेंट पर्सेटंग तो गया है कि इतना आसाल है इस बार का जो कुश्चन था उसने zeros दिये थे एक resistance की value दी थी आप देखना इस बार जो आपने कुश्चन में आपको भेजा है उसमें दिया हुआ है उसमें number of zeros दिये थे नहीं पहला डिजिट दिये थे दूसरे zeros दिये थे और उसने पुला था कि third band कौन सा color है बास समझ मैं तो zeros देखो जो जैसे उसने साथ औरेंज ही एंसर था मुझे यहाद नहीं यतना बट उसने कहा था कि कौन सा color जो है number of zeros होगा मैं समझ दो करें समय दो यह सब्सक्राइब आरे जोगा फाइब वाइब पाइब टानशी कर पाइब जैवन दूसरा कलर दूसरे डिजिट तीसरा कलर उतना zeros चौता कलर टोलरेंस उसने जीरो दिये थे ना और उसने color पूचा था सुनो सुनो मैं पूदू 4800000 प्लस माइनस 20 परसंट अब बताओ कि सब्सक्राइब लोका हो गया और एट का नहीं इसने बोला था सुनो बात मेरी उसने यह समनी कुछ था उसने बोला था कि कि एक कारबन रिजिस्टेंस की रिजिस्टेंस कितनी है शायद यही था मुझे एक जखली याद नहीं बट कुछ नहीं इस उसने कहा था कि थार्ड बैंड कौन सा color है इस कुछन के आप से अब वो कुछन कैसा है आपको जो मैंने भेजा आप क्लास के बाद उसको देख सकते हो और उसको बुक्स और यही कुछन था का रंध मस्थ्या है इसरे थिगा आसान है कि यहां पर याद रखना पड़ेगाए यह थिदे रखना हैilla यहां पर और कशना पर सामने तब कोई दिक्कत नहीं कुई प्राब्लम कौन से मैं बता देता हूं इससे शाद आप याद रख सकते हूं मेरे को याद नहीं रहता है इस ट्रिक के वेसे याद रखते हूं आप यहां लिख सकते हूं बीबी रॉइ आफ ग्रेट ग्रीटिन इंफ very good इन बीबी रखिटो नाम है उनका ग्रेट ब्रीटिन के थे रह वेरी ग्री व्याइव उनके पस बहुत है अच्छी पत्फी अलग है एक्च्वली यह होता नहीं है लेकिन उनके पशा ठीक है तो बीबी-चान नाम है बीबी रॉइब ग्रेट ब्री नाम है बीबी र वेरी गुड वाइफ बहुत अच्छी पतनी थे उनकी तो बीफ और यह याद रखना पड़ेगा इस बीफर ब्राउं इस वी फोर ब्लू इस वी फोर वाइल इस फोर गोल्ड इस फोर गोल्ड ग्रेश्ट वाइफ याद रहेगा विबी रख ग्रेट ब्रेट वाइफ यह तो याद रहेगा ना इसमें दो चीज़ा याद रखनी है एक तो ब्लैक से शुरू हो रहा है अब पर बी दिया ब्राउन लिग दिया वहां पर एक कुछ चीज़ा रखनी पड़ेगी यह पहला में ब्लैक है फिर ब्राउन सबसे बाद में ब्लू है यहां तो याद रहेगा ग्रीन और ग्रे जो ग्रीन सबसे फेमस से पहले आ रहे ग्रीन और ग्रेट जी फॉर पाइए बाकी यह अपको ध्यान दगना है कि जीरो से स्टार्ट हो रहा है बहुत बच्चे करेंगे वन टू त्री पू करते हैं मुझे पता है ना तो पते चला यह सब याद रहेगा उनको ट्रिक भी याद रहेगा कि सर वाई-फाइप का बात के थे तो वैसे भी नहीं भूले हैं सर उसको लेकिन वह स्टार्ट कर देगा वन से बहुत बढ़ा डिफरेंस आ गया बहुत बढ़ा डिफरेंस आ तो यह बता रहा हूं मैं अपने एक्स्प्रियंस से बता रहा हूं कि यहां पर बच्चे गलती करते हैं आप एक तो भाई ब्लैक से शुरू हो रहा है जैसे भी है अपता चला लिख दिया भी फॉर ब्राउन तिरी फॉर ब्लैक अप यहां पर भी सिक्वेंस अप उलट दी तो यह द्याद रखना है कि ब्लैक ब्लैक इस फेमस कलर वाई इस ब्लैक वैर सबका से यहां और जी ऩया नहीं करते हैं और और वन से स्टार्ट कर लेगा याद रहेगा उसको लेकिन एजाम में जब जाएगा तो जल्दी जल्दी के चकर वान टू त्री फॉर फाइव से सारे कौन सा कलर आ रहा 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 हूं निकल लेगा तो यह चीज का हमको ध्यान रखना है तो आपकी कुश्चन गलब नहीं होगी चुटी चुटी बाते ही हमसे घंदी करवाती है आप भी नीट का कुश्चन देखो मैं बतातो रहा हूं देखो कुश्चन मैंने आपको पीडिये फाइल बहता उसमें देखो कहीं न कहीं कुश्चन होगा ता आप उसको अभी सॉल्ब कर सकते हो और इस वज़े से आप उस क्या गलती करता है इसलिए देखते हैं किसी चीज में बहुत फोकस करता है यह से मैं आपको पोटेंशिल बताया था पोटेंशिल ग्रेटीन वेक्टर होता है यह कुछ-कुछ चीज़ें हैं जैसे मैं कई बार वहां पर फोकस किया हूंगा उनको पता होता है रेजिस्टिविटी लेकिन इतना जल्दी में की रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी का एक्टम एक्जाम का प्रेशर वो दिमाग से उसके स्किप हो गया अब वो जल्दी तो जल्दी बाजी सिच्वेशन वैसा होता है तो उस चकर में जल्दी कर देता है इसलिए इन चोटी-चोटी चीज़ों को हमको क्या करना है कियर करना है सो डेट की मैं माइनस वन लेके ना हूं पलस फॉर लेकिया हूं ठीक है क्लियर मेरा कोईशन बता दो मनीशा कुशन पता दो तेम आईनी तो बरागर बरूल्या मनीशा दो फिर्जा